हेलो स्टूडेंट्स, आज हम Practice Exercise 1 के दूसरे पैसेज को पढ़ेंगे। यह महत्वपूर्ण पैसेज है, परीक्षा में 8 नंबर के लिए पूछा जाता है, तो प्लीज़ अंत तक देखिएगा। In India Mother Teresa had the first glimpse of poverty. Bharat में Mother Teresa गरीबों के लिए पहले झलक थी, अर्थात वह गरीबों के लिए उम्मीद की पहले किरण थी। She loved children so she started off as a teacher. वह बच्चों से प्यार करती थी, इसलिए उसने एक शिक्षक के रूप में शुरुआत की, शिक्षक बनी। The young children loved her too. बड़े बच्चे भी उन्हें पसंद थे। She even took care of those who were sick. वह उन लोगों का भी ध्यान रखती थी जो बीमार होते थे। She went for medical training to know how to help them. वह मेडिकल ट्रेनिंग के लिए गई कि उन लोगों को कैसे मदद किया जाए। Soon Mother Teresa felt that she had to do more. बहुत जल्द Mother Teresa को लगा कि उन्हें कुछ ज़्यादा करना पड़ेगा। What she really wanted to do was to care for the poorest of the poor. जो वो वास्तव में करना चाहती थी वो ये थी कि वो सबसे गरीब लोगों का मदद करना चाहती थी। People who were cast aside by society, वे लोग जिसे समाज द्वारा बाहर कर दिया गया हो, समाज के द्वारा छोड़ दिया गया हो। शी अंडरस्टूड दैट, वह समझती थी कि टू हेल्प देम, उन्हें मदद करने के लिए, she had to sacrifice everything, उसने हर चीज़ का त्याग कर दिया, उसे सब चीज़ों का त्याग करना पड़ा। She ate only rice to experience their life. वह उन लोगों के जीवन को अनुभव करने के लिए केवल चावल खाकर रहती थी। Because that was all the poor could afford, क्योंकि हर गरीब उतना ही खर्च कर सकते थे। अब हम देखते हैं क्वेश्चन आंसर। पहला क्वेश्चन है write two qualities of Mother Teresa. Mother Teresa के दो गुण लिखिए। आंसर है she loved children, she even took care of those who were sick.
दूसरा क्वेश्चन है Why did Mother Teresa decided to live among poorest of the poor? Mother Teresa ने गरीबों के बीच रहने का निर्णय क्यों लिया? इसका आंसर है She really wanted to do was to care for the poorest of the poor people who were cast aside by society. तीसरा क्वेश्चन है Why did she ate only rice? वह केवल चावल क्यों खाती थी? आंसर है She ate only rice to experience their life because that was all the poor could afford. चौथा question Why did she go for medical training? वह मेडिकल ट्रेनिंग के लिए क्यों गई? आंसर है She went for medical training to know how to help them. पांचवा प्रश्न है List the kind of work the mother did. Mother ने जो कार्य किए उनका सूची बनाओ। तो इनका आंसर है She started off as a teacher. फिर है She went for medical training. उसके बाद She ate only rice. छठवां प्रश्न Why do you think Teresa was called Mother Teresa? आपको क्यों लगता है टेरेसा को Mother Teresa कहा जाता है? इसका आंसर है She understood that to help them she had to sacrifice everything. अब हम वैकल्पिक प्रश्नों को देखते हैं। पहला है स्टार्टेड ऑफ यानी काम देना या बनना। इसका आंसर है सी बीकेम। दूसरा है कास्ट असाइड, बाहर कर देना या छोड़ देना। इसका आंसर है बी इग्नोर्ड। तीसरा है ग्लिम्स, झलक। इसका आंसर है सी साइट। चौथा है अफोर्ड, खर्च कर पाना या व्यवस्था कर पाना। इसका आंसर है सी मैनेज। पांचवा है सेक्रीफाइस, त्याग करना। इसका आंसर होगा बी गिव अप। अब है चौथा प्रश्न, जहां इस ब्रैकेट में दिए गए लिंकिंग वर्ड्स के द्वारा कॉलम ए और कॉलम बी को जोड़ना है। जैसे Mother Teresa wanted to care for the sick and she wanted to be with the poorest of the poor, यहाँ एंड आएगा। दूसरा है She ate only rice because that was all the poor could afford, यहाँ because आएगा। ठीक इसी प्रकार से तीसरे में आएगा सो और चौथे में आएगा यहाँ पे बट, फिर पांचवे में आएगा आर।
इस प्रकार से आप इनके आंसर को लिख सकते हैं। अब इनका हिंदी मीनिंग इस प्रकार से होगा, जैसे पहला है Mother Teresa wanted to care for the sick and she wanted to be with the poorest of the poor. Mother Teresa मरीजों का इलाज करना चाहती थी और वह गरीबों के बीच रहना चाहती थी। दूसरा है She ate only rice because that was all the poor could afford. वह केवल चावल खाकर रहती थी क्योंकि सभी गरीब उतना ही खर्च कर सकते थे। She loved children so she started as a teacher. उसे बच्चे पसंद थे, इसलिए उन्होंने शिक्षक के रूप में काम की। She helped the poor and cared for the sick. उन्होंने गरीबों का मदद की और मरीजों का इलाज किया। But she felt that she had to do more. लेकिन उसे लगा कि उसे कुछ और ज़्यादा करना है। अगला है To help the sick she had to either arrange for a specialist. मरीजों का इलाज करने के लिए एक तो उन्हें स्पेशलिस्ट का व्यवस्था करना पड़ा और she had to go for medical training या उसे मेडिकल ट्रेनिंग के लिए जाना पड़ा।